इन दिनों असम सरकार के दोरा जो बाल विवाय के खिलाब अभियान चलाया जा रहा है वो चर्चा का बिसे बना हुआ है तो आज किस वीडियो हम जानेंगे कि आखिरकार बाल विवाय होता क्या है असम सरकार ने बाल विवाय के लिए अभियान क्यों चलाया है और इसको आखिरकार कैसे रोका जा सकता है तो सबसे पहले हम यही जानते हैं कि बाल विवाय होता क्या है तो बाल विवाय का सिंपल मिनेंग यह है कि किसी भी पुरुस की साध्य यदी 21 वर्ष से पहले और महिला की साधी 18 वर्ष से पहले हो जाती है तो बाल विवाह की अंतरगत आता है तो अब हम समझते हैं कि असम सरकार ने बाल विवाह की खिलाब अभियान क्यों चलाया हुआ है तो असम से ही चलने की जो असली बज़े है वो यह है यहां का जो maternal mortality rate है और infant mortality rate है वो बहुत ही ज़्यादा है आप देखें असम का जो maternal mortality rate है यानि मातरत में तुदर मतलब यदि किसी महिला ने बच्चे को जरम दिया तो कई बार एक साल के अंदर ही उस महिला की death हो जाती है बाल विवाया के कारण ही यह आप कह सकते है maternal mortality rate और maternal mortality rate की जो एक एहम बज़े है वो हो जाता है early marriage तो आप देखें असम में बहुत ही बुरी situation है इस तरह से आप बात करें infant mortality rate की तो आप देखें देश के average से यहां पर infant mortality rate भी जादा है तो इन ही को रोकने के लिए जैसे आप समझे मातरत मरत्यूदर है मतलब कई महिलाओं की और उनकी बच्चों की death हो जाती है तो उसकी असली बज़े है बाल विवाया और बहुत से बच्चे जो कुपोसित होते है उसकी भी एक बज़ बन जाती है बाल विवाय इसलिए असम सरकार ने यह decision लिया है कि 2026 तक हम लगातार इस तरीके की actions लेते रहेंगे ताकि बाल विवाय जैसी कुरूती को हम लोग खतम कर सकें तो असम सरकार इस बाल लगातार कानूनों को उप्योग करके कारवाही कर रही है और इस पूरे प केस पनिस्मेंट मतलब जो अधर पर पोजाली होंगे मौलवी होंगे उनको भी पनिस्मेंट दिया जाएगा या फिर जो भी रिलेटिब्स होंगे गैस होके उनको भी पनिस्मेंट दिया जाएगा यदि चायड मैरे इसका कोई केस आता है और इसकी सजा है लगभग दो साल तक साथ ही साथ इसमें एक लाग का जुर्माना भी लगाया जकता है। इसके लाबा और इस्टिक टेक्शन लिए जारे हैं कुछ लोगों के लाब यदि उन्होंने फोर्टीन इयर्स से पहले ही साधी कर ली है तो उसमें असम सरकार पोक्सो एक्ट भी लगा रही है। पोक्सो का फुल्पम होता है प्रोटेक्शन ओब चिल्टर्न प्रॉम सेक्सूल ओफेंस एक्ट। इसके तहस सरकार किसी व्यक्ति को बाद में साथ साथ तक के लिए जेल भेज देती और उसको आजीवन कारावास भी दिया जा रहा है। अब हम बात करते हें कि भारत में चार्ड मारिश की क्या इस्तिती है आप देखें दुणिया में जितने भी चार्ड मारिश की केस आते हैं। उसमें से हर तीसरा जो चार्ड मेरिस का केस है वो इंडिया में हो जाता है और दुनिया में कुल 650 मिलियन चार्ड मेरिस की केसिस आते हैं और उसमें से इंडिया में आप समझिए 223 million cases child marriage के आयात थे हैं आप समझ सकते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा यदि कहीं बाल विवाय होते हैं तो वो भारत देशी है इसका आप इदि हम बात करें महिला और पुरसों में क्या देशी हो है आप समझे चार में से हर एक महिला बाल विवाय का सिकार है इसी तरीक से पुरसों में 25 में से हर एक पुरस बाल विवाय का सिकार है और इदि हम बात करें रूरल और अर्बन एरियाज की तो आप देखें गाउं में यह ज़्यादा इसका परसेंटेज है तो 27% child marriage गाउं में हो जाती है और 14.7% आपको अर्बन एरियाज में child marriage की केसिस देखने को मिल जाएंगे इसकलाब बात करें कि 2020 में child marriage के केसिस कितने दर्ज किये गए थे तो वो थे इंडिया में 785 और जिए हम टॉप states की बात करें कि कहाँ पर यह केसिस ज़्यादा दर्ज किये गए तो थे करनाटका, असम, बेस्ट बेंगोल, तमिलनाडू और तिलंगाना लेकिन हम बास्तों में ये देखें कि आखिरकार भारत के किन राज्यों में सबसे ज़्यादा child marriage होती है तो उनमें से आपको भारत के 5 states देखने को मिल जाएंगे जहाँ पर आधे से ज़्यादा भारत के child marriage के case आपको देखने को मिलेंगे तो सबसे पहले उसमें उत्तरपदेश यहाँ पर 36% child marriage हो जाती है बिहार में देखें तो 22% बेस्ट बेंगोल में भी 22% जो भी marriage होती है उसमें child marriage 22% है फिर हैं महराष्टा 20% और मत्पदेश 16% और इन 5 राज्यों में ही भारत के लगभग आधे से ज़्यादा child marriage के cases आपको देखने को मिल जाएंगे अब हम बात कर लेते हैं कि आखिरकार ऐसी बज़े कौन सी है जिसकी वज़े से भारत में बाल विवाह लगातार होती जाती है तो पहला है traditional system सुर्वास से चला आता था कि जो भी बालिकाएं हैं उनकी बहुत पहले साधी हो जाती थी और इसका एक historical region भी कि भारत में बहुत से आकरमान होती रहती थे तो सेनकों से रक्षा करने के लिए उनकी जल्दी साधी कर दी आती थी इसकला बदी हम कुछ और कारणों की बात करें तो आप देखें pressure from relatives और pressure from family members कई बार जो पारिबार एक सदस्स हैं और जो उनकी रिष्टेदार हैं जो भी दवाव बनाते हैं कि लड़की की जल्दी साधी कर देनी चाहिए और एक और जो एहम बज़ा है हो है demand of dowry मतलब दहेज प्रथा अभी भी एक बहुत बुरी कूप प्रथा है और उससे बचने के लिए कई बार जो parents हैं वो जल्दी साधी कर देते क्योंकि जब early child marriage हो जाती है तो उसमें दहेज देने का जो इसू है वो बहुत ही कम रहता है इसकलाबा safety and security problems भी देखी जाती है कई बार आप देखते होंगे rape के cases देखने को मिल जाते हैं तो लड़की सुरक्षित रहे इसलिए उसको कई बार इस हिसाब से भी उसकी जल्दी साधी कर दी जाती है इसकलाबा लेन ओनर से प्रेडिटिव इसूस भी देखे जाते हैं कई बार यह अभी भी भारत क्या है पिर सक्तारतम समादे तो यह माना जाता है कि असली right property किस का ह होना चाहिए उसके लड़कों का ना की लड़की का तो इस चक्कर में कई बार जल्दी साधी कर देते हैं कि यह अपने सस्राल चली जाएगी और जो भी property है उस पर यह अपना मालिकाना हग नहीं जताएगी लेकिन आज की rate में आप समझे चाहे उसकी साधी हो जाए उसके ब बहुत जादा है अभी भी 30 करोन लोग भारत में गरीब हैं तो डौरी से बचने के लिए और गरीब हैं तो चाहते हैं कि जितनी जल्दी जो लड़की और सस्राल चली जाएगी उतना जादा उसका जो भूजन पानी की विस्ता है या फिर education health की विस्ता है वो उनको नहीं कर सकते हैं यदि हम उसको खतम करना हैं तो society यानि समाज को भी आंगे आना होगा